नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको Renal Trauma के बारे में बताने जा रहा हूं। Renal Trauma, इसके ऊपर अभी तक जो इंफॉर्मेशन मैं दूंगा वो इंटरनेट पे आपको कहीं नहीं मिलेगी और ना ही Renal Trauma के ट्रीटमेंट के ऊपर कोई वीडियो है। तो फर्स्ट वीडियो मैं ही बनाऊंगा और मैं ही बना रहा हूं। इसका सिम्टम्स क्या है, क्या कारण है, कितनी ग्रेडिंग है, क्या इसमें इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तो अंत तक बने रहें। Renal Trauma आप जिंदगी में नहीं भूलेंगे और अच्छे से समझ जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। देखो Renal Trauma क्या है। Renal Trauma मतलब कोई एक्सीडेंट हुआ या किसी ने आपको हिट कर दिया या कोई बुलेट लग गई किडनी, रीनल को बोलते हैं kidney Trauma, ठीक है। तो उसमें इंजरी हुआ या कोई चाकू लगा दिया किडनी के ऊपर आपका, या कोई कार में आप बैठे थे एक्सीडेंट हुआ, बाइक से गिर गए, छत से गिर गए और किडनी इंजरी हुई। ऐसे तो मल्टीपल ऑर्गन इन्वॉल्व होंगे पर किडनी इंजरी। जनरली ये ट्रॉमा ब्लंट और पेनिट्रेटिंग होता है। ब्लंट मतलब कोई एक फोर्स और पेनिट्रेटिंग मतलब कुछ पेनिट्रेट हो गया, अंदर कुछ चला गया, जैसे चाकू, नाइफ, गन वगैरह, गोली वगैरह जो भी है वो पेनिट्रेटिंग। Renal Trauma जो होता है, ट्रॉमा मतलब कोई एक्सीडेंट या कोई एक्यूट इंजरी हुई आपको, उसके कारण हो सकते हैं ब्लंट और पेनिट्रेटिंग। ये जनरली जब भी कोई ट्रॉमा होता है, abdominal trauma, blunt trauma abdomen या पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा, उसमें 10 से 15% ट्रॉमा में किडनी इन्वॉल्व होती है, ध्यान रखें। और किडनी की इंजरी ज्यादातर छोटे बच्चों में देखी जाती है बड़ों के कंपेयर में। पर ऐसा क्यों होता है कि छोटे बच्चों में किडनी इंजरी ज्यादा होती है बड़ों के मुकाबले? क्योंकि छोटे बच्चों में क्या होता है, जो पेरीरीनल फैट होता है वो कम होता है, बड़ों में थोड़ा ज्यादा होता है, तो इसलिए किडनी जल्दी इंजर हो जाती है। उसके अलावा छोटे बच्चों में एब्डोमिनल मसल थिन होता है, पतला होता है, तो इसलिए छोटे बच्चे मोर प्रोन होते हैं किडनी इंजरी के लिए। उसके अलावा जो रिब केज होता है उससे किडनी प्रिवेंटेड रहती है, तो बच्चों में ऑसिफिकेशन नहीं हो पाता है उस रिब केज का, ठीक है। तो इस वजह से भी, अ, इंजरी छोटे बच्चों में ज्यादा होती है। और छोटे बच्चों का किडनी का साइज बड़ा होता है, तो इसलिए भी इंजरी ज्यादा होती है। उसके अलावा लोबुलेटेड किडनी होती है, तो किडनी इंजरी के चांसेस चिल्ड्रंस में ज्यादा देखे जाते हैं as compare to elderly population या यंगस्टर्स, एडल्ट, उनके मुकाबले। उसके अलावा अब किडनी इंजरी के साथ साथ हम और क्या इंजरी सस्पेक्ट कर सकते हैं। जरूरी तो नहीं है कि पेट में चोट लगी तो सिर्फ किडनी इंजर्ड हो, उसके साथ लोअर रिब फ्रैक्चर्स हो सकते हैं, लोअर रिब फ्रैक्चर्स पाए जा सकते हैं, लीवर इंजरी हो सकती है, स्प्लीनिक इंजरी, पैनक्रियाटिक इंजरी भी हम किडनी इंजरी के साथ नोटिस कर सकते हैं। तो हम ये समझेंगे, ठीक है। अब जो किडनी इंजरी है हम कैसे पहचानें कि भाई किडनी भी इंजर्ड हुई है? एक चीज होगी ना, कोई तो सिम्टम होंगे जो हमें बताएगा चोट लगने पे कि किडनी में चोट लगी है। हेमाटूरिया होगा, मतलब पेशाब में खून आएगा, तो किडनी सस्पेक्ट कर सकते हैं। हेमाटूरिया ब्लैडर इंजरीज में हो सकता है, यूरेथ्रल में हो सकता है, पर किडनी इंजरी में रहेगा। उसके अलावा फ्लैंक पेन, कमर में दर्द, बैक साइड राइट और लेफ्ट, जिस साइड इंजरी ज्यादा है, दोनों साइड भी हो सकता है, दोनों किडनी इन्वॉल्व है तो फ्लैंक पेन होगा। उसके अलावा एब्डोमेन में क्या होगा, ecchymosis, reddish reddish ecchymosis abdominal wall पे आपको दिखेंगे, तो सस्पेक्ट कर सकते हैं ये तीनों ट्रायड मिला के, तीनों सिम्टम मिला के किडनी इंजरी है पेशेंट को। ठीक है, ये चीजें आपको समझ में आ रही हैं। उसके अलावा अब बात करते हैं किडनी इंजरी है, पेशेंट को हम डायग्नोस कैसे करें, है ना, ग्रेडिंग क्या होती है, सीटी स्कैन के अकॉर्डिंग ग्रेडिंग देखी जाती है। तो डायग्नोस करने का मैं आपको तरीका बताता हूं, पहले थोड़ा सा ग्रेडिंग समझा देता हूं, फिर अपन डायग्नोसिस पे चलेंगे, इन्वेस्टिगेशन पे, फिर इलाज भी मैं बताऊंगा kidney Trauma का। ठीक है, blunt trauma abdomen, penetrating trauma abdomen. देखो पहले सीटी फाइंडिंग्स होती है, उसमें ग्रेड वन में क्या होगा, सब कैप्सुलर हेमाटोमा होगा, ठीक है, और पेरीरीनल कॉन्ट्यूजन्स होंगे विदाउट लेसरेशन। ये है आपका ग्रेड वन पैरेन्काइमल कॉन्ट्यूजन्स, ठीक है, और सब कैप्सुलर हेमाटोमा। ग्रेड टू होता है renal parenchymal laceration less than one centimetre without urinary collecting system involvement और एक्स्ट्रावासेशन। तो ये होता है आपका ग्रेड टू, और इसमें पेरीरीनल हेमाटोमा हमको दिखेगा। ठीक है, फर्स्ट ग्रेड में था सब कैप्सुलर हेमाटोमा, ये हम सीटी स्कैन से देख सकते हैं, ये सीटी स्कैन के अकॉर्डिंग ग्रेडिंग होती है। फिर आता है ग्रेड थ्री, इसमें renal parenchymal injury more than one centimetre है, पर इसमें भी कलेक्टिंग सिस्टम इन्वॉल्व नहीं होगा और एक्स्ट्रावासेशन नहीं होगा। ठीक है, और इसमें ब्लीड होगा पर वो जो फासिया गियोर्टा तक ही रहेगा, उससे एक्सपेंड नहीं करेगा। तो ये ग्रेड थ्री, ये सीटी स्कैन में हमें दिखेंगी फाइंडिंग्स, है ना, किडनी इंजरीज का सीटी स्कैन में ग्रेड इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये इलाज में काम आती है ग्रेड्स। उसके अलावा ग्रेड फोर होता है जिसमें रीनल पैरेन्काइमल लेसरेशन होगा डीप, ठीक है, उसके अलावा यहां पे कलेक्टिंग डक्ट सिस्टम इन्वॉल्व होगा, ठीक है, उसके अलावा एक्स्ट्रावासेशन होगा और ब्लीडिंग होगी इसमें, जो कि ग्योर्टा फेसिया तक ही लिमिटेड नहीं रहेगी, उसके बियॉन्ड चली जाएगी रिट्रोपेरिटोनियल पेरिटोनियम में। ठीक है, तो ये हो गया। उसके अलावा सेगमेंटल रीनल आर्टरी और रीनल वेन, इसमें लेसरेशन होगा, इंजर्ड होगा, ये सारी चीजें रहेगी। बाकी पीयूजे पेल्विक यूरेट्रिक जंक्शन पे अवल्जन हो सकता है, डिस्ट्रप्शन हो सकता है, लेसरेशन हो सकता है, तो ये सारी चीजें रहेंगी ग्रेड फोर में। अब ग्रेड फाइव में क्या होता है, शैटर्ड किडनी, बिल्कुल डीवास्कुलराइजेशन किडनी खराब हो गई है, अवल्जन हो गया है, ठीक है, तो ये ग्रेड फाइव हो गया। तो ग्रेड इंपॉर्टेंट सीटी किस लिए जरूरी है, इससे भी ट्रीटमेंट होता है। अब बात करते हैं डायग्नोज कर रहे हैं, ब्लंट ट्रॉमा एब्डोमेन का पेशेंट आ गया, पेट में चोट लगी, पेनिट्रेटिंग का भी आ गया, दोनों मैकेनिज्म के आ गए हमारे पास। तो सबसे पहले हमारा प्रोटोकॉल है एटीएलएस प्रोटोकॉल फॉलो करेंगे, A B C D E, ठीक है। उसमें अब हम पेशेंट को क्या करेंगे, देखेंगे पेशेंट स्टेबल है अनस्टेबल है, पेशेंट शॉक में है नॉन शॉक में है। अगर शॉक में है तो अनस्टेबल है, शॉक में नहीं है तो पेशेंट स्टेबल है। स्टेबल है तो फास्ट हम करके देखते हैं ई फास्ट। तो ई फास्ट अगर नेगेटिव है और पेशेंट स्टेबल है तो फिर हम क्या करेंगे, सीटी टॉर्सो कराएंगे चेस्ट का और एब्डोमेन का पेल्विस के साथ, ठीक है। उसके अलावा ई फास्ट पॉजिटिव है, पेशेंट स्टेबल है, स्टेबल मतलब शॉक में नहीं है, तो भी सीटी टॉर्सो होगा, सीटी टॉर्सो होगा। उसमें ग्रेड वन और ग्रेड थ्री है तो नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट, कोई ऑपरेशन नहीं करना है, पेशेंट से छेड़छाड़ नहीं करनी है, सिर्फ दवाइयों से ही ट्रीट होगा। 95% किडनी की इंजरीज दवाइयों से ही ट्रीट होती है, ठीक है। उसके अलावा अगर ग्रेड फोर और ग्रेड फाइव है, सूडो एन्यूरिज्म है पेशेंट को, पैरेन्काइमल इंजरी है ग्रेड फोर और ग्रेड फाइव में, तो हम एंजियो एम्बोलाइजेशन कर सकते हैं। अगर एंजियो एम्बोलाइजेशन, इसको बोलते हैं non operative intervention, angio embolization अगर फेल होता है तो हम ऑपरेशन पे जा सकते हैं। पर अगर पेशेंट स्टेबल है, ग्रेड फोर और ग्रेड फाइव है, तो हम क्या करेंगे, कई बार कंजर्वेटिव भी ट्रीट किया जाता है इन इंजरीज को। मैंने देखा है इसका भी आउटकम अच्छा होता है, पर बुक्स कह रही है ग्रेड फोर और ग्रेड फिफ्थ रीनल इंजरी है, सूडो एन्यूरिज्म है, तो एंजियो एम्बोलाइजेशन पे आप जाएं, ब्लीडिंग को रोकें, ठीक है। ये एक कॉन्सेप्ट है। इसमें एक नई चीज मैं ऐड करना चाहूंगा। कई बार क्या होता है, पेशेंट को एब्डोमिनल ब्लीडिंग होती है, अनस्टेबल का मैं बताऊंगा फिर, है ना। एब्डोमेन ब्लीडिंग है और आ, वो सोच रहे पेशेंट स्टेबल है, उसके बाद उसको ऑपरेट नहीं कर रहे हैं पेशेंट को, है ना, ई फास्ट पॉजिटिव स्टेबल है, ऑपरेट नहीं कर रहे हैं, तो ब्लीडिंग इतना ज्यादा है कि ब्रेन में वो ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रहा है, तो पेशेंट कोमा में चला जाता है, हाइपोक्सिया होता है, ठीक है ना। पहले तो स्टेबल था पर वो धीरे धीरे अनस्टेबल हुआ, किसी ने खोला नहीं पेशेंट को, कोई ऑपरेटिव इंटरवेंशन नहीं लिया, अब वो हाइपोक्सिया में चला गया, वो जीवन भर के लिए कोमा में रहेगा। तो एक ये भी चीज हो जाती है। तो हमें दो चार चीजें, एक सर्जन का ही डिसीजन रहेगा कि कैसे ट्रीट करना है, एक डॉक्टर का डिसीजन रहेगा, और फिजिशियंस वगैरह ट्रीट कर सकते हैं इसको। वन टू थ्री तो ग्रेडिंग आसानी से ट्रीट हो जाती है ना। और उसके बाद अब क्राइटेरिया आता है अनस्टेबल पेशेंट का। पेशेंट अनस्टेबल है, पेशेंट शॉक में है, तो हम क्या करेंगे, तुरंत खोल सकते हैं पर एक बार फास्ट कर लेंगे। अब ई फास्ट नेगेटिव भी आ सकता है, ई फास्ट पॉजिटिव भी आ जा सकता है। तो अगर दोनों कंडीशन हो, in spite of E FAST positive, in spite of E FAST negative, आपको क्या करना है, पेशेंट को ओटी में लेना है और ऑपरेट करना है, ठीक है। अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हैं ब्लंट ट्रॉमा एब्डोमन या पेनेट्रेटिंग इंजरी टू एब्डोमन और पेशेंट अनस्टेबल है, तो surgery is the choice. Unstable shock में पेशेंट के लिए, पेशेंट शॉक में नहीं है, स्टेबल है, देखो जनरली अब शॉक में भी है पेशेंट, सपोज करो पेशेंट शॉक में है, तो एटीएलएस प्रोटोकॉल हम फॉलो करेंगे, तुरंत तो नहीं खोलेंगे, उसको वन लीटर क्रिस्टलॉइड्स दिया जाएगा, पेशेंट को लोड किया जाएगा, ठीक है। तो उसमें देखते हैं रेस्पॉन्डर, ट्रांजिएंट रेस्पॉन्डर या फिर नॉन रेस्पॉन्डर, तीन चीजें होंगी। रेस्पॉन्डर क्या होता है कि जैसे बीपी आया था शॉक में 80 बाय 50 चल रहा है, शॉक इंडेक्स हमने देखा पेशेंट शॉक में, हमने एक लीटर क्रिस्टलॉइड दे दिया, पेशेंट स्टेबल हो गया, तो इसका मतलब पेशेंट रेस्पॉन्डर है, वो शॉक में नहीं है, तो उसको कंजर्वेटिव पे हम चले जाते हैं ट्रीटमेंट में। एक चीज होती है ट्रांजिएंट रेस्पॉन्डर, 80 था 85 हुआ तो ये ट्रांजिएंट रेस्पॉन्डर है। एक होता है कि भाई 80 सिस्टोलिक था, अब उसका बीपी आ गया 120, 1 लीटर क्रिस्टलॉइड देने पे, तो ये रेस्पॉन्डर है। और नॉन रेस्पॉन्डर वो होता है जैसे 80 सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है, देने के बाद भी 70 रह रहा है, 60 तक जा रहा है, तो ये नॉन रेस्पॉन्डर है। इसमें हम ब्लड भी दे सकते हैं पेशेंट को। पेल्विक फ्रैक्चर, इनके अलग अलग वीडियोस में और बनाऊंगा आपको। अगर आपको ब्लंट ट्रॉमा और penetrating trauma injuries of kidney समझ में आ गई है तो ये आ, और आपको भी कोई पेशेंट हो, आपका भी कोई पेशेंट हो, कोई नॉन हो, उसको किडनी इंजरी हुआ है, तो उसको कैसे मैनेज करना है, उसके लिए WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, आप अपना कंसल्ट ले सकते हैं, ओपिनियन ले सकते हैं, तो मैं आपको बता सकता हूँ कैसे क्या ट्रीटमेंट सही है या ट्रीटमेंट गलत चल रहा है या कुछ और ऐड करना है, वो सारी चीज़ें रहेंगी। एंजाइम्स दे सकते हैं, न्यूट्रिशन दे सकते हैं, एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं, कौन सी दवाइयाँ सेफ है किडनी इंजरी में, कौन सी अनसेफ है। कुछ केसेस में डीजे स्टेंट डाल के भी छोड़ देते हैं, वो नॉन ऑपरेटिव इंटरवेंशन में आता है। तो मुझे लगता है Renal Trauma के बारे में आपको अच्छी चीज़ें समझ में आई होगी, ठीक है। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरीज हैं, अपॉइंटमेंट चाहिए, तो कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, WhatsApp number मेरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, चैनल बनाए सब्सक्राइब कर लें। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार, गुड बाय।